जय हिंद दोस्तों, welcome to VIP civil Guru. तो अपनी इसी सीरीज़ में Gupta and Gupta book की सीरीज़ में जो हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट होने वाला है वो Structural Analysis होने वाला है। अब तक हम लगभग अपने टेन सब्जेक्ट कंप्लीट कर चुके हैं Structural Analysis के, तो नेक्स्ट सब्जेक्ट जो है हमारा वो Structural Analysis होगा। तो देखिए Structural Analysis हम पढ़ते क्यों हैं, तो हमको मालूम है। देखिए थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन पहले दूंगा तब हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो Structural Analysis मेन उद्देश्य जो होता है, मेन ऑब्जेक्ट जो होता है हमारा पढ़ने का, वो होता है अननोन फोर्सेस को फाइंड आउट करना। क्योंकि हमको मालूम है कि जब हम स्ट्रक्चर अपनी बनाने वाले हैं तो उस स्ट्रक्चर पर बहुत सारे अननोन फोर्सेज आएंगे। जैसे कि अगर मान लीजिए आपने स्ट्रक्चर बना दिया तो जहाँ है स्ट्रक्चर आप बनाओगे तो नीचे कहीं ना कहीं सपोर्ट होगी, तो नीचे से सपोर्ट जो लगा रही होंगी वो रिएक्शन लगा रही होंगी। अब हमको थोड़ी ना मालूम है कि, कि वो कितना रिएक्शन अप्लाई कर रही, तो वो रिएक्शन फाइंड आउट करना कि कितने हमारे पास अननोन रिएक्शंस हैं, उन अननोन फोर्सेज हैं, उनको फाइंड आउट करने के लिए हम अपना कौन सा सब्जेक्ट पढ़ते हैं, Structural Analysis पढ़ते हैं। अब देखिए जो अननोन फोर्सेज हैं इनको फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास दो मेथड होते हैं। अब हम जाहिर सी बात है अननोन फोर्स हैं तो उनको फाइंड कैसे करेंगे, तो उसके लिए दो मेथड हमारे पास होंगे। एक होगा हमारे पास डिस्प्लेसमेंट मेथड और एक होगा हमारे पास फोर्स मेथड। अब हमारे सामने चैलेंज आकर के खड़ा हो गया कि दो तरीके के मेथड्स तो हमने कर दिए, दो तरीके के मेथड की तो कैटेगरी हमने बना दी, अब कौन सा मेथड कब यूज करेंगे। तो देखिए डिस्प्लेसमेंट मेथड हम तब यूज करते हैं जब हमारे पास जो स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी है वो ज़्यादा हो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी से, और फोर्स मेथड तब यूज करते हैं जब काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी ज़्यादा हो स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी से। चलिए सर ये बात तो हमें समझ आ गई, लेकिन कब हम, अब हम कैसे निकालेंगे कि हमारे पास स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी कितनी है, काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी कितनी है। तो परेशान मत हो, सारी चीज़ें एक एक मैं आप लोग को बताऊंगा। उससे पहले हम समझते हैं कि डिटर्मिनेसी और इनडिटर्मिनेसी होती क्या है। तो देखिए अगर आप जो स्ट्रक्चर पर आने वाले अननोन फोर्सेज हैं, जो आपकी स्ट्रक्चर है उस पर आने वाले अननोन फोर्सेज हैं, अगर आप उन्हें डिटरमाइन कर सकते हो, अगर आप उन्हें क्या कर सकते हो, डिटरमाइन कर सकते हो, तो आपकी जो स्ट्रक्चर होगी वो कैसी होगी, डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होगी। और अगर आपके जो स्ट्रक्चर है उस पर आने वाले जो फोर्सेज हैं अगर आप उनको डिटरमाइन नहीं कर सकते हो, उनको डिटरमाइन नहीं कर सकते हो, तो आपकी स्ट्रक्चर कैसी होगी, इनडिटर्मिनेट होगी। अब देखो समझो, यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आपको ये समझना, क्या सर जो हमारे पास स्ट्रक्चर पर आने वाले अननोन फोर्सेज हैं इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर में हम उनको डिटरमाइन ही नहीं कर सकते? नहीं भाई, हम उनको भी डिटरमाइन कर सकते हैं। पूरी डेफिनेशन समझो क्या है। जो हमारे पास डिटर्मिनेशन डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होती है उस पर जो आने वाले अननोन फोर्सेज होते हैं हम उनको डिटरमाइन करते हैं using equilibrium equation. Using equilibrium equation. अगर हम इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज करके अपने अननोन फोर्सेज को फाइंड आउट कर पा रहे हैं तो हमारे पास डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है। और हम इक्विलिब्रियम का इक्वेशन यूज ना करके, इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज करके, सॉरी इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज करके जो अननोन फोर्सेज हैं अगर उनको फाइंड नहीं कर पा रहे हैं तो हमारे पास इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है।
इनडिटर्मिनेट है, यूजिंग हम इक्विलिब्रियम इक्वेशन फाइंड नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन कर सकते हैं। इस चीज़ को समझना, इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है तो हम अननोन फोर्सेस को तो फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज़ करके नहीं कर सकते। डिटर्मिनेट में क्या है कि जो फोर्सेज हैं उनको हम फाइंड आउट कर सकते हैं और इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज़ करके हम उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब सर ये इक्विलिब्रियम इक्वेशंस क्या होती हैं, तो थोड़ा सा वेट करो, सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊँगा। उसके बाद देखिए जो हमारे पास इनडिटर्मिनेसी होती है, यानी कि इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होती हैं, वो दो तरीके की होती हैं। एक स्टेटिक इनडिटर्मिनेट होती हैं और एक हमारे पास काइनेमेटिकली इनडिटर्मिनेट होती हैं। और जो स्टेटिक इनडिटर्मिनेसी होती है हम उसको डी एस से लिखते हैं, और जो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी होती है हम उसको किससे लिखते हैं, डी के से लिखते हैं। और जो स्टेटिक इनडिटर्मिनेसी होती है डी एस, ये फर्दर टू टाइप्स की होती है। एक हमारे पास एक्सटर्नल इनडिटर्मिनेसी होती है और एक हमारे पास काइनेमेटिक, एक इंटरनल इनडिटर्मिनेसी होती है। एक एक्सटर्नल होती है जिसको हम डी एस ई से लिखते हैं और एक हमारे पास कौन सी होती है, इंटरनल होती है जिसको हम डी एस आई से लिखते हैं। बस इतना समझ में आ गया ना, पूरी Structural Analysis समझ में आ जाएगी। अब आपको जितने भी क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चंस बनते चले जाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा बेसिक सा पोर्शन आप लोगों के साथ डिस्कस किया है। समझ आ गया। एक्सटर्नल वाली जो होगी इसको डी एस ई से लिखेंगे और जो इंटरनल वाली होगी उसको डी एस आई से लिखेंगे। ये स्टैटिक होगी, ये काइनेमेटिक होगी, सही है। तो अब यहाँ से देखो हम स्टैटिक काइनेमेटिक पता कर लेंगे। अगर स्टैटिक ज़्यादा आएगी काइनेमेटिक से किसी भी स्ट्रक्चर के लिए तो वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट मेथड लगा देंगे हम अननोन को फाइंड आउट करने के लिए। और कहीं पर ऐसा हुआ डी के ज़्यादा आया डी एस से तो वहाँ पर हम अपना फोर्स मेथड लगा देंगे। कौन सा मेथड लगा देंगे, फोर्स मेथड लगा देंगे। बस इतना सा हमारे पास है। अब सर आपने एक वर्ड यूज करा था हमारे लिए इक्विलिब्रियम इक्वेशन। क्या वर्ड यूज करा था, इक्विलिब्रियम इक्वेशन। अगर इक्विलिब्रियम का इक्वेशन यूज करके फाइंड आउट कर पा रहे हो अननोन तो डिटर्मिनेट है, और इक्विलिब्रियम इक्वेशन का यूज करके नहीं फाइंड आउट नहीं कर पा रहे हो इनडिटर्मिनेट, तो हम आ, मतलब आ, जो अननोन है उनको फाइंड आउट नहीं कर पा रहे हो तो स्ट्रक्चर कैसी होगी, इनडिटर्मिनेट होगी। तो अब ये होती क्या है इक्विलिब्रियम इक्वेशन, तो देखो पहले क्वेश्चन पे आ जाओ। पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, the number of independent equation to be satisfy for static equilibrium of a plane structure. देखिए हमसे कह रहा है कि प्लेन स्ट्रक्चर के लिए जो स्टैटिक इक्विलिब्रियम इक्वेशंस होती हैं वो हमको बतानी कितनी होती हैं। वन होती है, टू होती है, थ्री होती है, सिक्स होती है, कितनी होती हैं। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। देखिए सबसे पहले तो हमारी जो स्ट्रक्चर होंगी हम उनको दो जगह डिवाइड करके पढ़ेंगे। एक हमारे पास होंगी प्लेन स्ट्रक्चर, दूसरी होंगी हमारे पास स्पेस स्ट्रक्चर। जो प्लेन स्ट्रक्चर होंगी उनको हम टू डी स्ट्रक्चर भी बोलेंगे और जो हमारे पास स्पेस स्ट्रक्चर होंगी उनको हम थ्री डी स्ट्रक्चर भी बोलेंगे, सही है। तो सबसे पहले प्लेन स्ट्रक्चर या टू डी स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो प्लेन या टू डी स्ट्रक्चर में जो हमारे पास इक्विलिब्रियम इक्वेशन आती हैं वो थ्री इक्विलिब्रियम इक्वेशन आती हैं, summation of F X zero, summation of F Y zero और summation of M Z zero. तो तीन तरीके की इक्वेशंस हमारे पास आती हैं। तो जो हमारे पास कौन सी होती है, टू डी स्ट्रक्चर होती है। वहीं पर अगर हम बात करें थ्री डी स्ट्रक्चर में, तो थ्री डी स्ट्रक्चर जिसको हम स्पेस फ्रेम भी अपना बोलते हैं, स्पेस स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, तो इसमें हमारे पास इक्विलिब्रियम इक्वेशंस कितनी आती हैं, सिक्स आती हैं। Summation of F X zero, summation of F Y zero, summation of M Z zero, साथ में एम एक्स, एम वाई और एम जेड का, इनका भी तीनों का जो हमारे अलग अलग समेशन है वो भी क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब सर ये कहाँ से आती हैं, ये इक्वेशंस कहाँ से आती हैं, तो एक वीडियो लेक्चर बना हुआ है मेरा डिटर्मिनेसी इनडिटर्मिनेसी का, आप डाल देना उसमें Structural Analysis या फिर प्लेलिस्ट में चले जाना, तो प्लेलिस्ट में जा कर के देखोगे तो हमारा वन लाइनर प्लस कॉन्सेप्ट के नाम से एक वो बना हुआ है, वन लाइनर प्लस कॉन्सेप्ट के नाम से एक सेक्शन बना हुआ है, तो उसमें आप लोगों को Structural Analysis के वीडियो दिख जाएंगे, या फिर आप सर्च कर लेना determinacy and indeterminacy by V I P civil guru, या ऐसा डाल देना Structural Analysis यूट्यूब पर, structure analysis by V I P civil Guru, V I P civil Guru जैसे ही आप डालोगे, पूरा डालना V I P civil Guru, तो आपको वीडियो खुल करके आ जाएगी, उसमें समझ लेना मैंने पूरा डिटेल में <clears throat> आप लोगों को समझा रखा। अब यहाँ पे उतनी डिटेल में मैं आप लोगों को नहीं समझा सकता क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, लेकिन हाँ वहाँ पे मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को बहुत डिटेल में समझाई हुई है, तो वहाँ से आप ज़रूर उन चीज़ों को देख सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारे पास वो क्या हो जाएगा, हमारे पास प्लेन ट्रस के लिए कितनी होती हैं, प्लेन स्ट्रक्चर के लिए टू इक्वेशंस हमारे पास होती हैं, ट्रस के लिए नहीं, प्लेन स्ट्रक्चर के लिए कितनी होती हैं, थ्री इक्वेशंस होती हैं, ठीक है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, if there are M unknown member forces R unknown reaction components, J is the number of joint, then the degree of static indeterminacy of a plane uh, pin joint plane frame is given by। देखिए हमसे बोल रहा है हमें डिग्री ऑफ स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी बतानी है, डीएस की वैल्यू। अभी मैंने आप लोग को बताया था स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी डीएस होती है, ये दो तरीके की होती है, एक डीएससी होती है जो एक्सटर्नल होती है, एक डीएसआई होती है जो इंटरनल होती है। <clears throat> लेकिन बताना किसके लिए, पिन जॉइंट प्लेन फ्रेम के लिए। अब सर ये क्या होता है हमारे पास, तो देखो पिन जॉइंट जहाँ पे भी आपसे बोलेगा ना पिन जॉइंट, तो पिन जॉइंट का आप लोग मतलब समझना किससे, ट्रस से। किससे समझना, ट्रस से, ठीक है। तो ट्रस हमारे पास होता है। अब प्लेन फ्रेम है तो इसका मतलब कैसा हो गया, प्लेन ट्रस। और अगर वो कहता कि स्पेस फ्रेम है, पिन जॉइंट स्पेस फ्रेम है, तो पिन जॉइंट स्पेस फ्रेम है तो इसका मतलब हमारे पास क्या होता, वो स्पेस ट्रस होता। तो पिन जॉइंट अगर वो दे दे तो आप ट्रस समझ लेना, बस सिंपल सी बात है, ठीक है। तो हमको पता है कि जो प्लेन ट्रस होता है हमारे पास, उसमें पर जॉइंट कितनी इक्वेशन आती हैं, टू इक्वेशंस आती हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा जब आप ट्रस पढ़ोगे, मैं भी आप लोगों को पढ़ाऊँगा ट्रस, तो ट्रस में आप लोग देखोगे ये आप लोग का कैसा होता है, पिन जॉइंट होता है। क्या होता है, पिन जॉइंट होता है।
तो इस पिन जॉइंट की खास बात ये होती है कि ये एक्सियल फोर्स को तो रजिस्ट कर सकता है, एफ एक्स आएगा, एफ वाई आएगा तो उसको तो रजिस्ट कर लेगा, लेकिन अगर इसके अबाउट ये मेंबर रोटेट करना चाहे तो रोटेट कर सकता है, ये रोटेशन के लिए फ्री होता है। तो यहाँ पे मोमेंट में कोई रेजिस्टेंस हमको देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो ही हमको फोर्स देखने को मिलते हैं, summation of F X zero और summation of F Y zero. और ये हम पढ़ते भी हैं कि ट्रस में हमारे पास टू इक्विलिब्रियम इक्वेशंस होती हैं, तो पर जॉइंट कितनी इक्वेशंस आती हैं, यहाँ पर टू इक्वेशंस आती हैं। ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो देखिए इनकी कुछ हमारे पास क्या आती हैं, स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी के कुछ फॉर्मूले आते हैं। देखिए डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी या स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी हम कह सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए अगर वो बोले आपसे पिन जॉइंट, जैसे कि मैंने आपको बताया पिन जॉइंट, तो पिन जॉइंट बोले तो पिन जॉइंट में दो कंडीशन हो जाएंगी। एक तो हो जाएगा आप लोग का पिन जॉइंट में ट्रस होगा, एक तो होगा प्लेन ट्रस, एक तो कौन सा होगा आप लोग का प्लेन ट्रस होगा और दूसरा होगा स्पेस ट्रस। तो सबसे पहले आप पिन जॉइंट स्ट्रक्चर के लिए देखो, अगर पिन जॉइंट स्ट्रक्चर है तो उसके लिए प्लेन ट्रस के लिए स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी उसका फॉर्मूला होता है एम प्लस के आर माइनस के टू जे, और स्पेस के लिए होता है एम प्लस के आर माइनस के थ्री जे, क्योंकि स्पेस में क्या होता है पर जॉइंट थ्री इक्वेशंस आती हैं और प्लेन में जो होता है वो पर जॉइंट कितनी इक्वेशंस आती हैं, टू इक्वेशंस आती हैं। यहाँ पे एफ एक्स आता है F X zero, summation of F Y zero, इसमें दो आती हैं और इसमें क्या होती हैं दो तो होती हैं लेकिन एक और आ जाती है summation of F Z zero, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारा पिन जॉइंट के लिए जो हमसे क्वेश्चन में पूछा था, लेकिन याद रखना रिजिड जॉइंट के लिए भी पूछ सकता है। तो अगर रिजिड जॉइंट फ्रेम के लिए पूछे तो रिजिड जॉइंट में भी दो केस होंगे हमारे, एक प्लेन फ्रेम होगा और एक हमारे पास स्पेस फ्रेम होगा। तो रिजिड जॉइंट के केस में जो होता है हमारे पास, जब स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी निकालेंगे प्लेन फ्रेम के लिए तो फॉर्मूला होगा थ्री एम प्लस के आर माइनस के थ्री जे, और यहाँ पे अगर हम निकालेंगे स्पेस के लिए तो सिक्स एम प्लस के आर माइनस के सिक्स जे, ये फॉर्मूला भी होता है, ठीक है। तो एक तो ये फॉर्मूला है, बाई फॉर्मूला आप कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसकी ट्रिक सीखनी है कि कैसे आप किसी भी स्ट्रक्चर की स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो मैंने आप लोग को बता ही दिया, structure analysis by VIP civil guru डाल देना आप यूट्यूब के सर्च बार में, तो वहाँ से आप लोग को वीडियो खुल करके आ जाएगी, वो वीडियो आप देख लेना, वहाँ पर मैंने डिटेल में ट्रिक आप लोगों को समझा रखी है कैसे आप वहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो यहाँ पे हमसे कौन सा क्वेश्चन पूछा था, ये हमसे ऑप्शन में पूछा था, ठीक है, ये हमसे पूछा था, तो डीएस हम देख लेते हैं कौन से ऑप्शन में हमको मिल रहा है। तो ये हमको मिल जा रहा है ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। ये हमारे पास एम प्लस के आर माइनस के टू जे, ये तो हो गया हमारा प्लेन फ्रेम के लिए। अगर वो पूछता है स्पेस फ्रेम के लिए, पिन जॉइंट स्पेस फ्रेम के लिए, यानी कि स्पेस ट्रस के लिए अगर मैं बोलूँ तो, तो वो एम प्लस के आर माइनस के थ्री जे हो जाता, जो कि ऑप्शन नंबर डी हो जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो यार, अभी टेन या ट्वेल्व मिनट्स में सिर्फ दो ही क्वेश्चन हो पाए, इतना डिटेल में आप लोगों को समझाया। अब देखो जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन हो जाएंगे।
थर्ड क्वेश्चन है, number of unknown internal forces in each member of rigid joint plane frame. अब देखिए रिजिड जॉइंट की बात कर रहा है, मैंने अभी आप लोगों को बताया रिजिड जॉइंट के केस में भी आप लोग के पास क्या होते हैं, दो चीज़ें होती हैं, एक प्लेन फ्रेम होता है और एक स्पेस फ्रेम होता है, ठीक है। तो प्लेन फ्रेम के केस में आप याद रखेंगे आप लोग के कितने फोर्सेज आते हैं, इसमें थ्री फोर्सेज आते हैं, और स्पेस फ्रेम के केस में कितने फोर्सेज आते हैं, सिक्स फोर्सेज आते हैं जो अननोन होते हैं मेंबर में। तो इसका सही आंसर तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब आपके दिमाग में आएगा सर ये कौन कौन से फोर्सेज होते हैं वो भी एक बार हमको बता दीजिए। तो चलिए देखिए, ये हमने कोई प्लेन फ्रेम लिया है, कैसा लिया है, प्लेन फ्रेम। अब इस प्लेन फ्रेम के ये जो जॉइंट है, ये जो जॉइंट है वो कैसे जॉइंट है भाई, रिजिड जॉइंट है। कैसे जॉइंट है, रिजिड जॉइंट है। और याद रखना फ्रेम के हम जितने भी जॉइंट होते हैं उनको सबको क्या मान करके चलते हैं, रिजिड ही मान करके चलते हैं। तो हमने सपोज ये सेक्शन कट करा, तो जैसे हम इस सेक्शन को कट करेंगे तो ये जो रिजिड जॉइंट का प्लेन फ्रेम था हमारे इस पर तीन फोर्सेज आएंगे, एक तो आएगा एफ एक्स, एक आएगा एफ वाई और एक आएगा मोमेंट। तो ये तीन फोर्सेज हमारे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि अगर हमारे पास थ्री रिएक्शन होती हैं ईच मेंबर में, समेशन ऑफ, अरे यहाँ पे एफ एक्स होगा ये, ठीक है, क्या होगा एफ एक्स। तो एफ एक्स, एफ वाई और एम जेड, तीन हमारे पास ये होते हैं, ठीक है। वहीं पर बात करें स्पेस के केस में, तो स्पेस के केस में हमारे पास सिक्स हो जाते हैं। कितने हो जाते हैं, सिक्स हो जाते हैं। ये देखिए सिक्स हो जाते हैं हमारे पास। इसमें एम एक्स भी, एम वाई भी, एम जेड भी आता है। तीनों डायरेक्शन में तो मोमेंट आता है और तीनों ही डायरेक्शन में क्या आता है, फोर्स भी आता है। तो इस तरीके का जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, अपना स्पेस, स्पेस फ्रेम बोलते हैं, ठीक है। ये स्पेस फ्रेम और वो जो था ऊपर हमारा वो प्लेन फ्रेम था। तो इसका जो सही आंसर हो गया वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, option number C. Next question है question number four, degree of static indeterminacy of a rigid joint plane frame having fifteen member, three reaction component और फोर्टीन जॉइंट। कैसी स्टेटिक इनडिटर्मिनेसी बतानी है सर, डीएस की वैल्यू बतानी है, किसके लिए बतानी है, रिजिड जॉइंट है, रिजिड जॉइंट है। तो सर अभी आपने बताया था हमें रिजिड जॉइंट के लिए फॉर्मूला थ्री एम प्लस के आर माइनस के थ्री जे, ये फॉर्मूला होता है। मैंने कहा हाँ भाई बिल्कुल ठीक है। तो थ्री इंटू एम की वैल्यू कितनी है, मेंबर कितने हैं, फिफ्टीन है सर, प्लस के आर की वैल्यू कितनी, थ्री है, माइनस के थ्री इंटू फोर्टीन है। तो जब आप इन सबको सोल्व करोगे तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा आप लोग का सिक्स, ठीक है। सारी वैल्यूज़ हमको पता है, मैंने ये आप लोगों को सोल्व करके भी दिखा दिया है। ये देखिए हमारे पास रिजिड जॉइंट के केस में, प्लेन फ्रेम के केस में ये होता है। वहीं पर आप लोग कह सकते हो सर स्पेस फ्रेम के केस में क्या होगा फिर, तो भाई स्पेस फ्रेम के केस में होगा सिक्स एम प्लस के आर माइनस के सिक्स जे, ये हमारे पास जो है, क्योंकि पर मेंबर भी सिक्स उसमें अननोन होते हैं आप लोग के, और जॉइंट पर भी आप लोग के कितने होते हैं, सिक्स होते हैं, ठीक है।
चलिए गाइस देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग के यार thank you बोलना था आप लोगों को, आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से ही देखिए इमर्जिंग एजुकेटर अवार्ड मिला है हमारे चैनल को, VIP Civil Guru को, जो कि क्लास प्लस की तरफ से अवार्ड हमको दिया गया है। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि हमारा एप्लीकेशन है VIP Civil Guru और उस पर जो है आप लोगों ने हाईएस्ट न्यू कोर्स सब्सक्राइबर, यहाँ पे देखिए हाईएस्ट न्यू कोर्स सब्सक्राइबर यानी कि सबसे ज़्यादा जो सब्सक्राइबर हमारे ज्वाइन करे हैं फरवरी 2022 में, यानी कि फरवरी महीने में सबसे ज़्यादा लोगों ने हमारा कोर्स ज्वाइन किया है, सबसे ज़्यादा लोगों ने इस कोर्स को प्यार दिखाया है। और ये हमारा देखिए कंटेंट भी है, हमारा नारा भी है कि कंटेंट ही हमारी पहचान, VIP Civil Guru हमारे चैनल का नाम है। और यहाँ पे हमारे दो कोर्सेज चल रहे हैं, एक तो आपका Gupta and Gupta book का कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जा रहा है केवल थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, और एप्लीकेशन का जो लिंक है वो मैंने आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से जा कर के आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एक दूसरा कोर्स चल रहा है हमारा civil engineering one liner plus concept का, यहाँ पर आप लोगों को सिविल इंजीनियरिंग के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो सारे वन लाइनर की फॉर्म में, और जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो भी सब मैं आप लोगों को वन लाइनर की फॉर्म में दे रहा हूँ। उसका आप अगर डेमो लेक्चर देखना चाह रहे हो तो हमारे चैनल पर जाना, वहाँ पर वन लाइनर प्लस कॉन्सेप्ट के नाम से एक सेक्शन आपको दिखेगा, वहाँ पर कुछ वीडियोस पड़ी हुई हैं, लगभग टेन टू फिफ्टीन वीडियोज़ हैं, वो काफ़ी नॉलेजेबल वीडियोज़ हैं, वो आपको देखनी भी चाहिए। और वहाँ से जाकर के आप कंटेंट की वैल्यू को जज कर सकते हो कि क्या कंटेंट आप लोग को मिल रहा है, और ये बहुत नॉमिनल प्राइस पे, बहुत कम प्राइस पे आप लोग को मिल जा रहा है। कोई डाउट, अगर कोई क्वेरी है आप लोग की तो ये हमारा नंबर है, आप सिक्स पी एम के बाद हमसे यहाँ पे बात कर सकते हो, व्हाट्सअप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, कॉल भी आप कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को complete civil engineering daily class मिलेंगी, डेली पीडीएफ और डिटेल एमसीक्यू भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो बहुत कम प्राइस पर ये आप लोग को मिल जा रहा है, अगर आप इसका एडवांटेज लेना चाह रहे हो तो आप ले सकते हो। ये सिर्फ आप लोग के प्यार की वजह से ही, सपोर्ट की वजह से ही पॉसिबल हो पाया। तो thank you so much guys, again आप लोगों को thank you बोलना चाहूँगा, अपने प्यार और आप लोग के सपोर्ट की वजह से ही ये सब कुछ हो पाया है। तो गाइज एप्लीकेशन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ से जा करके आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ पे मोबाइल नंबर से इनरोल कर सकते हो, बहुत सिंपल प्रोसेस उसका है। तो यहाँ पे देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें बोल रहा है कि degree of kinematic indeterminacy of a pin joint plane frame. यहाँ पे हमसे बोल रहा है कि पिन जॉइंट है, पिन जॉइंट प्लेन फ्रेम। तो पिन जॉइंट मैंने बोला था आप लोगों से क्या होता है हमारे पास, ट्रस होता है। और कैसा ट्रस है हमारे पास, प्लेन ट्रस है। कैसा प्लेन ट्रस है। तो इसके लिए हमको बताना काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी क्या होगी डी के। अब देखो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी की बात कर रहा है डी के की। मैंने अभी आप लोग को बताया था कि इनडिटर्मिनेसी क्या होती है आप लोग के पास, अगर आप लोग स्ट्रक्चर के अननोन फोर्सेस को इक्विलिब्रियम इक्वेशन यूज करके फाइंड आउट नहीं कर पा रहे हो तो स्ट्रक्चर कैसी हो जाती है, इनडिटर्मिनेट हो जाती है। और ये इनडिटर्मिनेसी जो होती है वो दो तरीके की होती है, एक होती है हमारे पास स्टेटिक और एक होती है काइनेमेटिक। तो स्टेटिक तो मैंने आप लोगों को बता दिया दो तरीके की होती है, एक्सटर्नल और इंटरनल। अब बात आती है किसकी, काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी की। तो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी का आप लोग को एक फॉर्मूला दूंगा, और चाहे आप लोग का बीम का क्वेश्चन हो, चाहे आप लोग का फ्रेम का क्वेश्चन हो, चाहे आप लोग का ट्रस का क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन हो आप लोग का सबके सब क्वेश्चन एक फॉर्मूले से बन जाएंगे। और ये ट्रिक मैंने आप लोग को अपनी वीडियो में बता रखी है, लेक्चर में, जो यूट्यूब पे पड़ा हुआ है फ्री में।
तो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी जो होती है, जिसको हम डी के बोलते हैं, ये होती है हमारे पास number of degree of freedom, यानी कि कहीं कहीं पर भी किसी भी जॉइंट में, किसी भी स्ट्रक्चर में कितने नंबर ऑफ फ्रीडम हो सकते हैं, वो उसकी क्या हो जाती है, काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी हो जाती है। अब सर ये डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती है, तो देखो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी को मैं सिंपल सा एक फार्मूला आपको देता हूँ कैलकुलेट करने का। सबसे पहले फार्मूला आप देखो, ये फार्मूला आप लोग के पास होता है per joint total degree of freedom, यानी कि पर जॉइंट हमारा अगर कोई भी जॉइंट है तो उसमें कितने तरीके से डिग्री ऑफ फ्रीडम हो सकता है, यानी कि जॉइंट ही इधर जा सकता है तो एक डिग्री ऑफ फ्रीडम, इधर जा सकता है तो दो डिग्री ऑफ फ्रीडम, ये रोटेट कर सकता है, घूम सकता है तो थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो इस तरीके से क्या होता है हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है। तो पर जॉइंट कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम होगी, माइनस के नंबर ऑफ सपोर्ट रिएक्शन के सपोर्ट जो है स्ट्रक्चर में उस पर कितनी रिएक्शन आ रही है, प्लस के एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब सर ये एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, तो देखो एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है ड्यू टू इंटरनल हिंज। अगर कोई भी स्ट्रक्चर में हमारी इंटरनल हिंज आ गई तो उस इंटरनल हिंज की वजह से क्या है, एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे पास आ जाती है। तो एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारी अगर इंटरनल हिंज होगी तभी ये आएगी, बाकी इनसे ही हमारा काम चल जाएगा। क्लियर। अब सर ये आपने डिग्री ऑफ फ्रीडम बोल रहे हो बार बार, डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, तो देखो सबसे पहले बात करते हैं पिन जॉइंट स्ट्रक्चर की। मैंने आपको बोला एक पिन जॉइंट होगा, एक रिजिड जॉइंट होगा। तो पिन जॉइंट तो आप लोग का क्या होता है, ट्रस होता है, और रिजिड जॉइंट जो होता है वो क्या होता है आप लोग का फ्रेम होता है। तो यहाँ पे देखो प्लेन ट्रस की बात करेंगे और स्पेस ट्रस की बात करेंगे। तो प्लेन ट्रस में आप लोग के दो होते हैं पर जॉइंट डिग्री ऑफ फ्रीडम, और स्पेस ट्रस में जो होते हैं वो थ्री होते हैं पर जॉइंट डिग्री ऑफ फ्रीडम। वैसे ही बात करें रिजिड जॉइंट की यानी कि फ्रेम की, तो प्लेन फ्रेम में होते हैं आप लोग के थ्री थ्री होते हैं, और यहाँ पे स्पेस में बात करें तो यहाँ पे कितने होते हैं, सिक्स होते हैं। सिक्स तरीके के आपके डिग्री ऑफ फ्रीडम होते हैं। अब सर कौन कौन से होते हैं, <clears throat> तो देखो जो यहाँ पे पिन जॉइंट की बात करें तो पिन जॉइंट का मैं आप लोगों को समझा दे रहा हूँ। जो भी प्लेन ट्रस के केस में तो एक तो एक्स में जा सकता है मेंबर, एक क्या में जा सकता है वाई में, तो यहाँ पे दो तरीके से हो सकता है। स्पेस में क्या है वो जेड में भी जा सकता है, तो थ्री हो जाते हैं। तो अब इसके लिए अगर हम काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी का फॉर्मूला बनाएंगे तो काइनेमेटिक इनडिटर्मिनेसी का अगर फॉर्मूला बताएंगे तो per joint degree of freedom plane truss के लिए बना रहे हैं, तो पर जॉइंट, पर जॉइंट मतलब हमारे पास अगर मान लो जितने भी नंबर ऑफ जॉइंट हैं तो यहाँ पे हमारे पास मान लो नंबर ऑफ जॉइंट कितने जे, और यहाँ पे पर जॉइंट डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना टू, तो टू जे हो गया माइनस के रिएक्शन कितनी है तो सपोर्ट पे जो भी रिएक्शन होंगी आर हो जाएंगी प्लस के जो एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम उसको आर डैश कह देते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ इसकी बात करी नहीं गई है, तो हमारे पास डी के का फॉर्मूला हो जाएगा टू जे माइनस के आर. इसी तरीके से अगर हम निकालना चाहें स्पेस ट्रस के लिए तो डी के का फॉर्मूला कितना हो जाएगा पर जॉइंट डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो मान लो नंबर ऑफ जॉइंट जे है और पर जॉइंट यानी कि हमें पता है कि स्पेस ट्रस में पर जॉइंट कितना होता है, थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है, तो टोटल इतनी डिग्री ऑफ फ्रीडम होगी माइनस के रिएक्शन कितनी होगी आर, तो ये फॉर्मूला हमारे पास आ जाएगा। इसी तरीके से हम इनके लिए कर लेंगे। याद रखना ये डेल एक्स डेल वाई और थीटा एक्स वाई होता है, यानी कि इसमें इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर डेल एक्स डेल वाई का मतलब ये, ये तो दो तरीके से टू तो इसमें लीनियर होगा, टू तो लीनियर डिस्प्लेसमेंट होगा, इसमें लीनियर डिस्प्लेसमेंट होगा या two linear degree of freedom होगा, और वन जो होगा वो कैसा हो, थीटा है, तो इसका मतलब क्या है, वन जो होगा वो रोटेशनल होगा, वन जो होगा वो कैसा होगा, रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा, यानी कि रोटेट कर जाएगा, वो घूम जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास होगा। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा हमारे पास वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, option number A two J minus K R. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की। इसमें बोल रहा है कि independent displacement component at each joint of a rigid joint plane frame. Rigid joint plane frame मतलब हमारे पास फ्रेम की ही बात कर रहा है और फ्रेम में भी कैसा प्लेन फ्रेम है, तो उस पर बताना है इंडिपेंडेंट डिस्प्लेसमेंट कंपोनेंट कितने होंगे, यानी कि डिग्री ऑफ फ्रीडम। क्या बताना है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो अभी मैंने आपको बताया था कि प्लेन फ्रेम में, प्लेन फ्रेम में आप लोग के क्या होते हैं, तीन तरीके से होते हैं, डेल एक्स, डेल वाई और थीटा एक्स वाई, और ये दो जो होते हैं वो लीनियर होते हैं, वन रोटेशनल होता है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टू लीनियर मूवमेंट होता है और वन क्या होता है, रोटेशनल होता है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये देखो अभी बताया था रिजिड जॉइंट के केस में प्लेन फ्रेम में थ्री आप लोग के क्या होते हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम होते हैं, ठीक है, जिनको हम डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं। सही आंसर क्या हो गया, option number B. Next question है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें हमसे क्या कह रहा है, if in a pin joint plane frame. अब देखो पिन जॉइंटेड है यानी कि ट्रस की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, ट्रस की। पिन जॉइंट प्लेन फ्रेम है और m plus K R is equal greater than, m plus K R greater than two J है, देन द फ्रेम इज. हमको बताना फ्रेम कैसा होगा, स्टेबल होगा, अनस्टेबल होगा, डिटर्मिनेट होगा, इनडिटर्मिनेट होगा, क्या होगा, ये हमको बताना है। तो चलिए देखिए मैंने आप लोगों को क्या है कंडीशन बतानी है स्टेबिलिटी की। तो स्टेबिलिटी की कंडीशन मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए अगर आप लोग मान करके चलो, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, अगर आप मान करके चलो कि आपके पास क्या है, डी एस क्या है, डी एस की वैल्यू जीरो है, तो आपकी जो स्ट्रक्चर होगी वो स्टेबल भी होगी और डिटर्मिनेट भी होगी। कैसी होगी, डी एस की वैल्यू जो स्टेटिक इनडिटर्मिनेसी है, अगर वो आप लोगों की क्या है, डी एस की वैल्यू जीरो आ गई तो स्ट्रक्चर आप लोगों की डिटर्मिनेटिव भी होगी और स्टेबल भी होगी। और अगर डी एस की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब स्ट्रक्चर स्टेबल तो है लेकिन इनडिटर्मिनेट है। क्यों? क्योंकि डी एस की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी तो हमको मालूम है कि डी एस की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी तभी तो वो इनडिटर्मिनेट होगी ना स्ट्रक्चर, तो इंटरनली क्या है वो इनडिटर्मिनेट है। और अगर डी एस की वैल्यू लेस देन जीरो होगी तो स्ट्रक्चर कैसी हो जाएगी हमारी, अनस्टेबल। कैसी हो जाएगी, अनस्टेबल हो जाएगी। सही है नहीं? तो अनस्टेबिलिटी की एक दो और कंडीशन होती हैं, जैसे कि सबसे पहली कंडीशन होती है कि अगर रिएक्शन फोर्स जो है वो कॉन्करेंट है, जो भी रिएक्शन फोर्स है, सपोज इस तरीके की हमारे पास स्ट्रक्चर है, ये एक सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट है और ये एक सपोर्ट है सपोज, ठीक है। और यहाँ से देखिए तीनों की जो रिएक्शन वो इसी पॉइंट से पास कर रही है, तो इस तरीके की स्ट्रक्चर भी क्या होगी हमारे पास, अनस्टेबल होगी। या मान लीजिए कि अगर हमारे पास क्या है, एक ही स्पैन पर तीन हिंज आ जाएँ, तीन कंटिन्यूसली हिंज आ जाएँ एक ही स्पैन पे, ठीक है, तो हमारे पास जो टू इंटरनल हिंज हो सकती हैं उनमें से नहीं भी हो सकती, तो हमारी स्ट्रक्चर कैसी है वो कैसी हो जाएगी, अनस्टेबल हो जाएगी। तो ये भी एक कंडीशन होती है अनस्टेबिलिटी की।
तो अब यहाँ पे हम देखते हैं अपना, यहाँ पे हमसे बोला है कि जो m प्लस are है वो ग्रेटर देन टू जी है। इसका मतलब अगर हम डी एस की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो ले लें तो डी एस कितना होता है, m प्लस के आर माइनस के two J greater than zero. तो m प्लस के आर ग्रेटर देन कितना हो गया, टू जे। तो ये कंडीशन होगी। तो ये कंडीशन अगर हमारी डी एस जो है ग्रेटर देन जीरो है तो इनडिटर्मिनेट तो है, इनडिटर्मिनेट तो है, तो इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर तो है, और साथ में कैसी है, इनडिटर्मिनेट के साथ साथ वो स्टेबल भी है। कैसी, स्टेबल भी। तो सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अनस्टेबल कब होगी, जब डी एस की वैल्यू लेस देन जीरो होगी। जब निगेटिव डी एस आ जाए किसी वजह से तो समझ जाना वो अनस्टेबल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ये नाइन आई है, पहले चलिए क्वेश्चन नंबर एट ही देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट थोड़ा इसका ऑर्डर डिसबैलेंस हो गया था ये। देखिए अब pin joint plane frame is unstable. यहाँ पे कह रहा है कि पिन जॉइंटेड है, यानी कि पिन जॉइंटेड की बात करें तो भाई क्या है, ट्रस है, और प्लेन फ्रेम अनस्टेबल है। तो अनस्टेबल बताया मैंने, डी एस की वैल्यू क्या होगी, लेस देन जीरो। और प्लेन फ्रेम के लिए यानी कि प्लेन ट्रस के लिए डी एस कितना होता है, एम प्लस के आर माइनस के two J less than zero. तो एम प्लस के are less than two J, तो कौन से ऑप्शन में लाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर ए में। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्लियर है, ये वैल्यू आपको याद करनी है डी एस की कि कितना स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी का फॉर्मूला क्या होता है। अब चलिए हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन में हमसे क्या बोल रहा है, देखिए नाइन में हमसे बोला है कि रिजिड जॉइंट प्लेन फ्रेम है। अब हमारे पास क्या रिजिड जॉइंटेड है, प्लेन फ्रेम है, तो स्टेबल है, तो और स्टेटिकली डिटर्मिनेट भी है, स्टेबल भी है और स्टेटिकली डिटर्मिनेट भी है, तो डी एस की वैल्यू कितनी होगी, जीरो। तो प्लेन फ्रेम के लिए हम कैसे निकालते हैं डी एस, तो प्लेन फ्रेम के लिए फॉर्मूला होता है हमारे पास थ्री एम प्लस के आर माइनस के three J is equal to zero. तो यहाँ से थ्री एम प्लस के आर, ये माइनस का इधर जाएगा प्लस का, तो थ्री एम प्लस के R is equal to three J कौन से में आई है, ऑप्शन नंबर सी में मैच कर रहा है, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये सब फॉर्मूले ऊपर बता चुका हूँ मैं आप लोग को, ठीक है। तो ये सब फॉर्मूले आप लोग को याद करने हैं, ठीक है। डी एस जीरो होगा, ये मैंने आप लोग को बता दिया। ऐसे ही अगर मान लो आपके दिमाग में आए सर ये तो प्लेन के लिए स्पेस के लिए कितना हो जाता है, तो सिक्स एम प्लस के आर माइनस के six J is equal to D S, ये फॉर्मूला हो जाता है हमारा स्पेस के लिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन में। क्वेश्चन नंबर टेन हमसे कह रहा which one of the following beam show figure in twelve point one is unstable. ये हमें कुछ फिगर दे रखे हैं, इनमें से बताना कौन सा अनस्टेबल होगा। तो देखिए इसमें सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। मैंने अभी आप लोग को बताया था, देखिए एक तो हमारे पास डी एस की वैल्यू लेस देन जीरो होनी चाहिए, तो यहाँ से जब आप इनकी स्ट्रक्चर की वैल्यू डी एस निकालोगे पहले की, तो डी एस जो आएगा आप लोग का वो क्या आएगा, जीरो। जो नेक्स्ट लेक्चर्स होंगे उसमें डी एस कैलकुलेट करना सिखाऊंगा, परेशान मत हो, अभी फॉर्मूले बताएं सिर्फ। तो इसका डी एस जब आप निकालोगे तो डी एस तो आएगा जीरो, ठीक है।
डी एस जीरो। लेकिन इसमें देखो एक हिंज ये, एक हिंज ये, दो हिंज है और तीसरी हिंज ये, तो तीन हिंज क्या है एक ही स्पैन के अंदर तीन हिंज क्या है हमारे पास कंटिन्यूसली हो गई एक ही स्पैन के अंदर। तो एक ही स्पैन के अंदर अगर दो या तीन हिंज हमारी कंटिन्यूसली आ गई है तीन हिंज, तो हमारी स्ट्रक्चर क्या हो जाती है, अनस्टेबल हो जाती है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अनस्टेबिलिटी वाली और कंडीशंस होंगी वो भी मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगा। देखिए थ्री हिंज क्या है इसमें कोलिनियर है, अगर थ्री हिंज कोलिनियर हो जाए जिसमें से कि दो स्पैन पे हो और एक जो सपोर्ट पे है, तो ऐसी मैकेनिज्म हमारी क्या होती है, इंटरनली अनस्टेबल होती है। ठीक है, तो गाइज इस वीडियो में तो इतना ही था, बाकी मैंने आप लोग को बता दिया। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप प्ले स्टोर पर डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो VIP civil Guru, VIP civil Guru direct search करोगे तो भी हमारा एप्लीकेशन खुल करके आ जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप इनरोल कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग को कंटेंट मिलेगा एक नंबर, ठीक है, क्योंकि नारा ही है हमारा, कंटेंट ही है हमारी पहचान। तो यार आप लोग बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म को देखिए, फिर हमारे कंटेंट को देखिए, अगर आप लोग को सही लगे तभी ज्वाइन कीजिएगा, सही ना लगे तो मत ज्वाइन कीजिएगा। ठीक है, तो एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।